हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ राजमणि और राजमणि वेज किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएँगे सुपर टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी हलवाई स्टाइल कचौड़ी, जो बिल्कुल जैसे हलवाई बनाते हैं उस तरह से आज हम घर पर बनाएँगे, वो भी गेहूँ के आटे से, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम करेंगे कचौड़ी की स्टफिंग तैयार। तो इसके लिए हम आधा चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक लेंगे, तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्ची लेंगे, बारीक कटा हुआ हरा धनिया लेंगे। काली मिर्ची को हमने इस तरह से दरदरा कर लिया है तो आधा चम्मच काली मिर्ची लेंगे, कुछ लेंगे करी नीम के पत्ते और एक बड़ा चम्मच लेंगे खड़ा साबुत धनिया दरदरा किया हुआ। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लेंगे, आधा चम्मच लेंगे गरम मसाला, आधा चम्मच लेंगे लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच लेंगे धनिया पाउडर और पाँच बॉईल किए हुए आलू लेंगे। तो आलू को हम मैश कर लेंगे अच्छी तरह से। आलू की कचौड़ी होती है तो वो बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो इस तरह से बढ़िया तरह से आलूओं को हमने मैश कर लिया है। अब एक पैन रखेंगे, पैन में डालेंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म होने पर इसमें एक चम्मच डालेंगे सौंफ। सौंफ से ये ये बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे और थोड़ा इन्हें भून लेंगे। अब करी नीम के पत्ते डालेंगे बारीक कटे हुए और अदरक का पेस्ट डालेंगे और इसे भी थोड़ा भून लेंगे। अब डालेंगे खड़ा वाला साबुत धनिया को दरदरा कर लिया था हमने तो उसे भी थोड़ा हम भून लेंगे और काली मिर्ची पाउडर डाल लेंगे दरदरा किया हुआ और कुछ मसाले डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, धनिया पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और एक मिनट के लिए मसालों को पका लेंगे। अब इसमें मैश किए हुए बॉयल आलू डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से जो चटनी हम बनाते हैं ना, बहुत ही टेस्टी लगती है और इस तरह से आप एक बार बना के ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही टेस्टी लगेगी खाने में। मार्केट से भी अच्छी घर पे बन के तैयार होती है। अब सब मिक्स करने के बाद इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारी आलू की स्टफिंग बन के तैयार है, बहुत ही टेस्टी है। तो इसे हम साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए जब तक हम आटा लगा लेते हैं। तो कचौड़ी बनाने के लिए हम दो कप आटा लेंगे, गेहूँ का आटा लेंगे, आप चाहें तो मैदा ले सकते हैं। और इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, आधा चम्मच हम अजवाइन डालेंगे। अजवाइन को थोड़ा हाथ पे लेके अच्छे से क्रश करके डालेंगे, इससे इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और डाइजेशन के लिए भी बढ़िया रहती है।
अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम चार चम्मच के करीब इसमें ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने से ये बहुत ही टेस्टी लगती हैं और क्रिस्पी बनती हैं, बहुत ही क्रिस्पी और सॉफ्ट बन के तैयार होती हैं। तो तेल को हम अच्छे से इस तरह से अपने हाथों की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे ये बढ़िया तरह से मिक्स हो जाए और बहुत ही क्रिस्पी बने। इस तरह से हमारा आटा बनना चाहिए। तो इसमें परफेक्ट ऑयल डला हुआ है। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा कर कर के पानी और आटे को लगा लेंगे। जो आटा होता है, जो हम इसका डो, जैसे हम रोटी के, रोटी का डो बनाते हैं ना तो उसी तरह से इसका भी डो बना के तैयार करना है। हम इसका डो ज़्यादा टाइट नहीं लगाएँगे। कचौड़ी बनाने के लिए हम थोड़ा इसका डो सॉफ्ट रखते हैं और जब हम समोसे बनाते हैं तो उसका हमें टाइट डो लगाना पड़ता है। इसका थोड़ा हम रोटियों जैसा डो लगा के तैयार करेंगे। तो आलू की चटनी की हमने इस तरह से थोड़ी गोल गोल लोइयाँ बना ली हैं। अब हम लेंगे एक लोई, जो रोटी के आकार की लोइयाँ होती हैं तो हम इसी तरह से सारी लोइयों को बना के तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से हमने सारी लोइयाँ बना ली हैं। अब हम एक लोई लेंगे और अपने हाथों की हेल्प से इसे थोड़ा घुमा घुमा के बेल लेंगे। हाथों पे थोड़ा ऑयल लगा के हम इस तरह से इसे एक शेप दे देंगे। अब हम इसमें आलू की स्टफिंग को रखेंगे। तो इस तरह से एक आलू की स्टफिंग की गोल लोई बना के इस तरह से इसमें हम पोट कर लेंगे और इसे इस तरह से हम कवर करते हुए बंद कर लेंगे। इस तरह से बनाने पे बहुत ही टेस्टी लगती हैं। गेहूँ की आटे की भी बिल्कुल मेहंदी जैसी लग बन के तैयार होती हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी लगती हैं। तो आप भी एक बार बना के ज़रूर ट्राई करना। अब हाथों की हेल्प से इस तरह से इसे दबा के प्रेस करते जाएँगे हम। तो इस तरह से ही हमारी कचौड़ी बन के तैयार है। तो इस तरह से जी हमने हाथों की हेल्प से बनाई हुई है। अब हम एक बनाएँगे बेल के। अब एक कचौड़ी हम आपको बेल के बना के दिखाती हूँ। तो इसके लिए हम एक लोई लेंगे और उसे पूड़ी के आकार का बेल लेंगे और इसमें रखेंगे आलू की स्टफिंग और इसे इस तरह से बंद कर लेंगे।
और इस तरह से इसे हथेलियों की सहायता से दबाते हुए इसे थोड़ा प्रेस कर लेंगे और इस तरह से थोड़ा बेल लेंगे इसे। तो इस तरह से हमारी ये बेल के भी बढ़िया तरह से तैयार है। इसी तरह से हम सारी कचौड़ी बना के तैयार कर लेंगे। अब ऑयल थोड़ा गर्म हो जाए, हमें ऑयल ज़्यादा गर्म नहीं रखना है, थोड़ा मीडियम से थोड़ा कम गर्म रखेंगे। अब उसमें कचौड़ी डाल देंगे, जिससे अंदर तक बढ़िया तरह से सिक जाएँगे और बढ़िया तरह से ये क्रिस्पी हो जाएँगी। अब दोनों साइड से इन्हें बढ़िया तरह से अलट पलट करते हुए बढ़िया तरह से इन्हें सेक लेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो इस तरह से हमारी कचौड़ी बढ़िया तरह से फूल गई हैं। देखिए कितनी बढ़िया तरह से कचौड़ी दिख रही हैं और फूल भी ये बढ़िया तरह से गई हैं। और अब हमारी कचौड़ी सिक गई है, अब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो ये हमारी कचौड़ी बन के तैयार है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी। गेहूँ के आटे की कचौड़ियाँ भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। बिल्कुल मार्केट हलवाई स्टाइल कचौड़ी बन के तैयार है। तो आप भी एक बार इस तरह से बना के ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बनती है। गर्मा गर्म कचौड़ी को आप टमाटर की चटनी या सॉस के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेंगी खाने में। देखिए कितनी बढ़िया तरह से फूली फूली बनी है, बिल्कुल अंदर तक स्टफिंग इनमें बढ़िया तरह से भरी हुई है, बहुत ही बढ़िया दिख रही हैं। तो आप भी एक बार इस तरह से बना के ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.